Hi friends, welcome back to another video. दोस्तों, आज के इस वीडियो में मैं आपको बताऊंगा आप व्हाट्सएप के थ्रू किसी भी फोल्डर को कैसे किसी को सेंड कर सकते हैं और उस फोल्डर में आप कुछ भी रख के भेज सकते हैं, चाहे उसमें पीडीएफ फाइल हो, फ़ोटोज़ हो या फिर वीडियो फाइल। तो इस वीडियो को पूरा लास्ट तक ज़रूर देखना। तो चलिए वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि आप देख सकते हैं, यहाँ पे डेस्कटॉप पे मैंने एक फ़ोल्डर बना रखा है और इसके अंदर एक फ़ोटो है, एक वर्ड की फ़ाइल है और दो पीडीएफ है। ओके, तो अब मैं इसे क्या करता हूँ कि इसे मैं यहाँ पे व्हाट्सएप के थ्रू, यहाँ पे मैंने व्हाट्सएप वेब लॉगिन कर रखा है, अब इसके थ्रू मैं किसी को सेंड करूँगा। तो कैसे सेंड करेंगे? अगर अभी आप इसे सेंड करना चाहेंगे फोल्डर को तो ये सेंड नहीं होगा। यहाँ पे अटैचमेंट में आना है आपको और यहाँ पे डॉक्यूमेंट में आना है। डॉक्यूमेंट में आने के बाद जहाँ पे आपका फ़ाइल रखा हुआ है वो फोल्डर, उसे आपको सेलेक्ट करना है। तो आप देख सकते हैं टेस्ट नाम का फोल्डर था मेरा। अब मैं इसे सेलेक्ट करके अगर ओपन करना चाहूँगा तो ये फाइल ओपन हो जाएगा और इसके अंदर सेलेक्ट करने के लिए बोलेगा। लेकिन मुझे ऐसा नहीं करना है, मुझे पूरा फोल्डर ही सेंड करना है। तो उसके लिए क्या करना होगा, हमें फोल्डर को थोड़ा सा मॉडिफाई करना होगा। अब मॉडिफाई कैसे करना है, जस्ट आपको फोल्डर के ऊपर राइट क्लिक करना है और यहाँ पे send to compressed zip folder बना देना है इसे। ओके, जैसे ही जिप फोल्डर आप बनाएंगे तो यहाँ पे देख सकते हैं मेरे दूसरे स्क्रीन पे, मैं दो दो स्क्रीन लगा रखा हूँ यहाँ पे, तो मेरे दूसरे स्क्रीन पे यहाँ पे बन के आ गया ये फोल्डर, यानी कि यही, ठीक है। तो इसके अंदर भी हमारा यही तीन चार फाइलें हैं, देख सकते हैं। यहाँ पे फाइल नेम आप देख सकते हैं जीरो एक सौ सत्तर, कॉन्ट्रैक्ट, कॉन्ट्रैक्ट और सरफराज। इसके अंदर भी वही चीज़ें हैं, देख सकते हैं। अब ये क्या हो गया, ये हमारा जिप फोल्डर बन गया। अब यहाँ पे आने के बाद फिर से यहाँ पे आते हैं हम, जिसे भेजना है आपको उसका कॉन्टैक्ट सेलेक्ट कीजिए। यहाँ पे अटैचमेंट में आने के बाद डॉक्यूमेंट में जाना है आपको। डॉक्यूमेंट में जाने के बाद यहाँ पे आपको जिप वाला फोल्डर दिख जाएगा, देख सकते हैं। ये हमारा टेस्ट नाम का जिप फोल्डर, बस इस पर डबल क्लिक करेंगे ये हमारा सेलेक्ट हो जाएगा, देख सकते हैं टेस्ट डॉट जिप। अब यहाँ पे आप इसे सेंड कर सकते हैं, जस्ट आप इसे सेंड कर दें। अब यहाँ पे सेंड हो गया। अब मैं आपको मोबाइल पे लेके चलता हूँ, वहाँ पे दिखाता हूँ आपको कि क्या है इसमें। तो देख सकते हैं यहाँ पे मैं अपने मोबाइल पे आ गया। अब मोबाइल में आने के बाद मैंने इस वाले व्हाट्सएप पे भेजा था, तो देख सकते हैं यहाँ पे टेस्ट डॉट जिप के नाम से एक हमारे पास फाइल आ गया। इसे मैं डाउनलोड करता हूँ और ये पूरा का पूरा फोल्डर हमारे पास आ चुका है। इसे मैं ओपन करता हूँ, देख सकते हैं यही सेम चीज़ें हैं, जो जो चीज़ें थी इसमें वही चीज़ें पूरे कंप्लीट यहाँ पे हमें देखने को मिल रहा है। तो इसे आसानी से आप किसी को भी, और इसकी जो लिमिट है वो सिक्सटी एम बी की है, सिक्सटी टू सेवेंटी एम बी तक का आप इसमें भेज सकते हैं। तो इसके अंदर जो भी आपको डाल के भेजना है आप एक साथ फोल्डर को भेज सकते हैं। तो उम्मीद है ये छोटा सा इन्फॉर्मेशन व्हाट्सअप के बारे में आपको पसंद आया होगा। अगर पसंद आया तो इसे लाइक करें, शेयर करें। अगर कोई सवाल या सुझाव हो तो नीचे कमेंट करके हमें बता सकते हैं। तो मिलते हैं अगले वीडियो में। Good bye.